HELLO FRIENDS, मैं हूं चयन और आप देख रहे हो यूट्यूब चैनल FD COMMUNICATE। दोस्तों, आप सबको मेरे तरफ से मुबारकबाद देकर शुरू करता हूं आज का वीडियो लेकर। आज का वीडियो है कि ऐसा बहुत सारे रिटेलर हैं जो pan card कैसे ट्रैक करते हैं वो भी पता नहीं है, तो वो सब रिटेलर के लिए आज का वीडियो है। मतलब nsdl जब pan card को भेज देते हैं, ठीक है, nsdl साइट पर जाके जब आप स्टेटस चेक करते हो, pan card status चेकिंग, तो वहाँ पे एक्नॉलेजमेंट नंबर देना पड़ता है, उसके बाद CAPTCHA CODE डालना पड़ता है। डालने के बाद दिखाता है कि pan card अभी कहाँ पर है। अगर pan card इनकम टैक्स में प्रोसेस होता है तो लिखा आता है कि your application is under process at income tax department. ऐसा दो चार दिन में एप्लीकेशन के बाद जो दो चार दिन में यह दिखाता है। अगर पाँच या सात दिन के बाद दिखाओगे, देखोगे तो वहाँ पर एक TRACKING NUMBER दे देता है, पोस्ट ऑफिस का जो TRACKING NUMBER. एक्चुअली nsdl हर एक pan card को speed post करते हैं और speed post का जो ट्रैकिंग आईडी है वो आईडी वहाँ पर दे देते हैं ट्रैकिंग करने के टाइम, ठीक है। जहाँ पर स्टेटस चेक करते हो वहाँ पर ट्रैकिंग आईडी शो करते हैं। तो ट्रैकिंग आईडी को लेकर कैसे चेक करना है कि एट दैट मोमेंट, मतलब अभी आपका pan card कहाँ पर है। कस्टमर अगर पूछेगा कि सर मेरा pan card कब आएगा, तो आप उनको बता सकते हैं कि आपका pan card इतने दिन तक टाइम लग जाएगा आने में और इतना दिन में डिलीवरी होगा। वहाँ पर सारे डेट दिया जाएगा, ठीक है। pan card पोस्ट करने के बाद अभी कहाँ पर है, कब किस टाइम कहाँ पर आया था, ये सारे डिटेल्स वहाँ पर लिखा होता है। तो इसको कैसे ट्रैक करना है पोस्ट ऑफिस का साइट पे जाके, इसके रिगार्डिंग वीडियोस है। तो वीडियो को आप शुरू से लेकर एंड तक देखते रहिए, वीडियो को स्किप मत कीजिए दोस्तों। और अभी तक जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबको मेरे तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। और एक बात बताना चाहता हूँ दोस्तों, हम आपके साथ लाइव में आए आएंगे कल ठीक रात को आठ बजे लाइव पर आएंगे। अगर कोई सब्सक्राइबर जो हमारे यूट्यूब चैनल का सब्सक्राइबर है, अगर उनका मन में कोई सवाल है, क्वेश्चन है pan card के रिगार्डिंग, और जितना भी वीडियो आज, आज तक हमने हमारे चैनल पर डाला हूँ उसके रिगार्डिंग, चाहे वो ये बांग्ला जो वीडियो मैंने डाला था बांग्लार भूमि डॉट गॉव डॉट इन, ये पर्चा कैसे डाउनलोड होता है, अगर पर्चा एप्लीकेशन करने के बाद पैसा कट जाता है तो उसका पेमेंट रिसिप्ट नहीं मिला तो कैसे निकालना है, इसके रिगार्डिंग जो भी सवाल है तो हम कल लाइव पर आएंगे। अगर आप लोग लाइव पर आना चाहते हैं, हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो कल रात बजे आइए, हम लाइव में आएंगे और आपका सारे सवाल का जवाब दे देंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करता हूँ, तब तक आप साथ में रहिए।
तो चलिए दोस्तों, आप लोगों को दिखाता हूँ कि pan card कैसे ट्रैक करना है। सबसे पहले आपको जो pan card track करना है वो pan card track करने के लिए उसका एक्नॉलेजमेंट नंबर चाहिए। आप कहीं से भी अप्लाई करो, nsdl साइट पर जाकर अप्लाई करो या इंडिया में जितना भी कंपनियाज है ये nsdl का pan card का जो पोर्टल देते हैं, कहीं से भी आप अप्लाई करो, आप किसी भी कंपनी का मेंबर हो, अगर आप pan card का स्टेटस जानना चाहते हो कि फ़िलहाल pan card कहाँ पर है, अभी कहाँ पर है, कब घर तक आएंगे, ये सब स्टेटस जानने के लिए पोस्ट ऑफिस का साइट पर जाके ट्रैक करना पड़ता है। तो कौन सा आईडी लेकर ट्रैक करना है, कहाँ पर जाना है, कैसे दिखना है, इसके रिगार्डिंग बहुत सारे रिटेलर को मालूम ही नहीं। तो मैं जानता हूँ कि ज़्यादातर रिटेलर को, डिस्ट्रीब्यूटर को, आदमी को मालूम है, फिर भी आप, आप लोग बोलोगे कि सर ये तो मामूली बात है, ऐसा वीडियो क्यों बनाया। बट दोस्तों देखिए, जो लोगों को पता है ये तो अच्छा बात है कि उन लोगों को पता है, बट जिसको अभी तक पता ही नहीं, ऐसा बहुत सारे रिटेलर हैं मुझे सवाल करते हैं, फ़ोन करते हैं, सर कहाँ पर जाके देखना है। सिर्फ उन लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही मूल्यवान और इम्पोर्टेंट रहेगा। तो चलिए दोस्तों दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको nsdl साइट पर जाके स्टेटस चेक करना है pan card की। तो स्टेटस चेक करने के लिए आपको क्या करना है, स्टेटस ट्रैक nsdl ऐसा लिख के आप गूगल में सर्च कर लीजिए। तो सबसे पहले वाला जो ऑप्शन आएगा, track your PAN TAN application status nsdl, इस ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा, ठीक है। इसका ऊपर क्लिक करने के साथ साथ ऐसा एक पॉपअप आपके सामने आ जाएगा पेज। ये है nsdl का स्टेटस चेक करने का पेज। और यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, एप्लीकेशन टाइप में आपको सिलेक्ट करना है PAN new change request. Actually nsdl का टैन भी होता है, पैन भी होता है, तो टैन नहीं पैन सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और जिसको टैन स्टेटस चेक करना है तो वो टैन सिलेक्ट कर लीजिए और टैन का जो नंबर है वो डालना है। तो मैं पैन का दिखाता हूँ, टैन का नहीं। तो यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट नंबर देना है। तो पहले से मैंने एक एक्नॉलेजमेंट नंबर यहाँ पर नोट डाउन करके रखा हूँ, जस्ट इसको हम कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद इस बॉक्स के अंदर हम पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद नीचे जो CAPTCHA CODE आप लोग देख रहे हो, ये CAPTCHA CODE आपको देख देख करके टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद ये देख देख के टाइप कर दिया। टाइप करने के बाद सबमिट वाला बटन पर प्रेस करना है। जब सबमिट वाला बटन पर प्रेस करोगे तो आपका स्टेटस यहाँ पर दिखाएगा। ये है एक्नॉलेजमेंट नंबर, ये है कस्टमर का नाम, पूरा नाम दिखाता नहीं। आप जानते हो कि ये पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, ये पूरा नाम आपको दिखाएगा नहीं। ये कस्टमर का पहला तीन लेटर दिखाया और लास्ट में देखिए दो लेटर और फिर लास्ट नेम का जो नाम है लास्ट नेम वो दिखाया। और ये देखिए ये पर लिखा हुआ है your PAN card has been dispatched, मतलब आपका pan card डिस्पैच डिलीवरी हो चुका है। कब? 20 सितंबर 2020 को by registered speed post. NSDL मैंने पहले ही बताया कि speed post रजिस्टर्ड पोस्ट करते हैं। वाइड एयरवे बिल नंबर, जो बिल नंबर है पोस्ट ऑफिस में पोस्ट करने के बाद एक टोकन स्लिप दिया जाता है, ट्रैकिंग स्लिप, जो स्लिप का नंबर है ये। अगर आप लोग कुछ भी पोस्ट ऑफिस से speed post करते हो ना, तो आप लोगों को भी ऐसा एक नंबर दिया जाता है जो ई ए से शुरू होता है और I N में एंड होता है। तो इसको कॉपी करना है आप लोगों को, क्योंकि ये है TRACKING NUMBER, ठीक है। ये nsdl ने पोस्ट किया है जो, ये पोस्ट ऑफिस का TRACKING NUMBER यहाँ पर दिया गया है, तो इसको हम कॉपी कर लेंगे। और यहाँ पर क्या लिखा है, TRACKING NUMBER ये है, at the address for communication indicated by you in the application. तो आपने एप्लीकेशन के टाइम जो एप्ली जो एड्रेस आपने कम्युनिकेशन पर दिया था उस एड्रेस पर आपको pan card पहुंच जाएगा और डिस्पैच कर, कर दिया गया। The PAN card will be delivered in due time, ठीक है, और मतलब pan card आपका पहुंच जाएगा टाइमली। और यहाँ पे पैन नंबर दिया गया है, पूरा पैन नंबर दिया नहीं, ठीक है दोस्तों, सॉरी ये है पैन नंबर, पूरा नंबर यहाँ पर दिया नहीं, परमानेंट अकाउंट नंबर। तो चलिए ये इस पे जो ट्रैकिंग आईडी मैंने यहाँ से कॉपी कर लिया, आप लोगों ने देखा है, फिर, फिर मैं कॉपी कर लेता हूँ। अभी इसको लेकर देखना है कि अभी ये pan card कहाँ है। अगर डिलीवरी हो जाता है ना तो यहाँ पर डिलीवरी का डेट दे देता है कि ये pan card डिलीवरी हो चुका है। अगर डिलीवरी नहीं होता है, किसी ने लेता ही नहीं, तो आउट ऑफ डिलीवरी लिखा होता है। और एक बार PAN card out of delivery अगर हो जाएगा, किसी ने लेगा नहीं, तो वो pan card दोबारा nsdl पोस्ट नहीं करते हैं, क्योंकि बार-बार खर्चा नहीं करते हैं। आप जानते हो कि एक speed post करने में कम से कम चालीस रुपया खर्चा पड़ता है, इसलिए nsdl एक बार ही पोस्ट करता है। अगर वो pan card रिटर्न आएगा तो दोबारा पोस्ट नहीं किया जाएगा। तो उस, उस टाइम क्या करना पड़ेगा, फिर से आपको दोबारा रीप्रिंट के लिए आवेदन करना पड़ेगा, pan card का जो ई पैन कॉपी है वो ई पैन कॉपी को लेकर, ठीक है दोस्तों। तो चलिए मैं ट्रैकिंग आईडी ले लिया, अभी INDIA POST का साइड में जाना है। चलिए मैं न्यू टैब खोल लेता हूँ और गूगल में लिखना है INDIA POST.
ये देखिए INDIA POST जो आ गया है, इसको हम SEARCH कर लेता हूँ। SEARCH करने के बाद www.indiapost.gov.in ये वेबसाइट पर क्लिक करना है। और अगर डायरेक्टली TRACK CONSIGNMENT करना चाहते हो तो इसके ऊपर क्लिक करना है। तो चलिए मैं साइट पर ही क्लिक कर लेता हूँ, ओरिजिनल साइट जो है उसके ऊपर क्लिक कर लिया। क्लिक करने के बाद गवर्नमेंट की जो इंडिया गवर्नमेंट की जो पोस्ट ऑफिस की साइट है वो यहाँ पर आ चुका है। अभी क्या करना है ये देखिए, track and trace consignment complaint. अगर CONSIGNMENT NUMBER TRACK करना है तो यहाँ पर CONSIGNMENT NUMBER देना है। अगर कंप्लेंट को आपको ट्रैक करना है जो कंप्लेंट नंबर है वो देना है, और नीचे जो CAPTCHA CODE है यहाँ पर वैल्यू देना है। तो चलिए CONSIGNMENT NUMBER मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। देने के बाद यहाँ पर जो नंबर आप देख रहे हो six plus one equal to seven, जो कुल मिलाकर होता है एडिशन, वो देने के बाद ट्रैक नाउ ऑप्शन पर क्लिक करना है। ट्रैक नाउ ऑप्शन पर जब क्लिक करोगे तो आपका ये pan card का पूरा स्टेटस यहाँ पर आ जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये था पोस्ट ऑफिस का ट्रैकिंग आईडी जो मैंने डाला। और ये pan card कब बुकिंग हुआ देखिए, 22/9/2020 को तीन बजे चौबीस मिनट छब्बीस सेकेंड पर मुंबई दादर से आइटम बुकड हुआ है। और उसी दिन दादर बीपीसी से आ, पोस्ट करके कहाँ पर आया, मुंबई एनएसएच नेशनल जो ये है मुंबई में, वहाँ पर आ गया है। और अभी दे देखिए ये 25 तारीख को कोलैब टीएमओ यहाँ पर आया है। और फिर से 26/9/2020 को अभी कहाँ पर आया, खड़गपुर एनएसएच पर आया है, ठीक है। और 26 तारीख तक खड़गपुर में था, 26/9/2020 को बैंकुरा आईसीएच में आया है, ठीक है। और फिर 28 तारीख को पत्रोसायर, मतलब जहाँ पर वो भेजना है, डेस्टिनेशन एड्रेस है, उस एड्रेस का पोस्ट ऑफिस जो है उस पोस्ट ऑफिस पर आ गया है। 29/9/2020 को पत्रोसायर एस ओ, पत्रोसायर जो पोस्ट ऑफिस है वो पोस्ट ऑफिस पर आ गया था। और डिस्पैच टू बीओ जो लोकल पोस्ट ऑफिस है, मतलब ये एसओ जो है वो मतलब मेन पोस्ट ऑफिस है, यहाँ पर आया। उसके बाद जो गांव में जो पोस्ट ऑफिस होता है वहाँ पर डिलीवरी कर दिया गया। और ये देखिए अभी स्टेटस क्या है, स्टेटस है ये डिलीवरी लोकेशन पत्रोसायर एसओ यहाँ पर है। अभी तक ये pan card का डिलीवरी हुआ ही नहीं। अगर डिलीवरी होता तो यहाँ पर लिखा होता कि डिलीवरी कंफर्म, ठीक है, डिलीवरी कंफर्म लिखा होता है।
और ये pan card अभी तक आया नहीं। बट ये pan card को आप बनाया, देखिए दोस्तों, ये पोस्ट किया है 20 सितंबर 2020 को। अभी कितना टाइम है, ये डेट है, अभी डेट देखो 26 अक्टूबर 2020, मतलब एक महीने से ऊपर हो गया, अभी तक pan card डिलीवरी नहीं हुआ। तो एक्चुअली इसको क्यों दिखा रहा हूँ, एक्चुअली ये रिटेलर मैंने को फ़ोन किया था और बोला कि कस्टमर को अभी तक pan card मिला ही नहीं। तो ऐसा केस में आप क्या करोगे, आपका काम तो pan card उसका घर में पहुंचाना नहीं, आपका काम है pan card अप्लाई करना और ई पैन कॉपी जनरेट करना, ठीक है, यहाँ तक आपका काम है। और घर में पहुंचने का जो काम है वो तो nsdl का है और पोस्ट ऑफिस का है, ठीक है, सॉरी nsdl का काम है पोस्ट ऑफिस में पोस्ट करना और TRACK NUMBER जो है वो देना, बाकी जो काम है पोस्ट ऑफिस का काम है। अगर कस्टमर आके आपके, आपके पास आके झमेला करते हैं, हाँ ठीक है, झगड़ा करते हैं, मारामारी करते हैं, तो आप क्या करोगे, सीधा ट्रैकिंग आईडी नंबर लेकर पोस्ट ऑफिस साइड में जाके इसको प्रिंट आउट निकाल के कस्टमर के हाथ में दे दीजिएगा और बोलिएगा कि आप पोस्ट ऑफिस में जाके खबर लगाइए, ठीक है, क्योंकि ये पोस्ट ऑफिस का मामला है, वो पोस्ट ऑफिस कहाँ पर दिया है, क्यों नहीं आया है, क्यों नहीं कस्टमर को मिला मिला, ये सब जानकारी पोस्ट ऑफिस से मिल जाएगा। तो इसलिए दोस्तों आप लोग अगर कस्टमर कोई झमेला करेगा ना, तो ये ट्रैकिंग स्लिप से जो स्टेटस आता है TRACK NUMBER से, उस स्टेटस को प्रिंट आउट कर लीजिएगा। कैसे करना है, जस्ट कंट्रोल पी दबाना है। कंट्रोल पी दबाओगे तो इसका जो पूरे डिटेल्स है ना, ये डिटेल्स आप प्रिंट आउट कर सकते हो। तो यहाँ पर सेव पीडीएफ लिखा हुआ है, मैं इसको प्रिंट आउट करने के लिए लिख देता हूँ। ये देखिए, ये प्रिंट आउट का ऑप्शन आ चुका है, जस्ट इसको प्रिंट आउट कर दीजिए और कस्टमर को आप दे दीजिएगा, ठीक है। इस तरह आप देख सकते हो कि pan card कहाँ पर है, अभी पहुँच चुका है कि नहीं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो देखकर आप लोगों को पता चल जाएगा कि नेक्स्ट टाइम अगर किसी कस्टमर ने आके बोलेगा कि क-, मेरा pan card अभी तक आया नहीं, तो कस्टमर को इस तरह एक स्लिप निकाल के आप दे दीजिएगा। पहले चेक कर लीजिएगा कि pan card nsdl ने डिलीवरी किया है या नहीं। अगर डिलीवरी किया होगा तो ज़रूर यहाँ पर ट्रैकिंग आईडी रहेगा, वो ट्रैकिंग आईडी नंबर लेकर पोस्ट ऑफिस का साइड में जाके ट्रैक करके वो स्लिप निकाल के कस्टमर के हाथ में आप दे दीजिएगा। बाकी काम कस्टमर का है, आपका कुछ नहीं है, ठीक है। आपका काम है pan card अप्लाई करना और ई पैन कॉपी जनरेट करना। बाकी घर तक पहुंचना का जो काम है वो सरकार का है, पोस्ट ऑफिस का है। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो यही था। अगर वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और भूलिए मत, कल रात को मैं लाइव पर आ रहा हूं। अगर किसी का कोई सवाल है, क्वेश्चन है और लाइव पे बात करना है, कमेंट करना है, तो कल रात को 8 बजे लाइव पर आ जाइएगा। और कौन-कौन सब्सक्राइबर, कौन-कौन रिटेलर, डिस्ट्रीब्यूटर, चाहे वो हमारे चैनल का हो या ना हो, ठीक है, सब्सक्राइब किया है या ना है, अगर किसी का कुछ भी पूछना है तो कल रात को आप आइए। कौन कौन आना चाहता है, कौन कौन नहीं आना चाहते तो कमेंट में ज़रूर बताइए, ठीक है दोस्तों। अगर ज़्यादातर लोग बोलेगा कि जी आप कल लाइव पर आइए तो ज़रूर हम कल लाइव पर आएंगे रात को आठ बजे। सबको मेरे तरफ से धन्यवाद।